तो welcome friends, आज के वीडियो में हम ड्रॉ करने वाले हैं कुछ इस तरीके की ज्योमेट्री जो कि हम CATIA में ड्रॉ करेंगे। तो ये CATIA का यूज़र इंटरफेस है। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हमें स्टार्ट पर क्लिक करना है, then mechanical design, then go to part design, और यहाँ पर जो पार्ट का नेम है वो हम यहाँ पर यही रहने देते हैं। तो यहाँ पर हमने ओके क्लिक किया तो यहाँ पर CATIA का यूज़र इंटरफेस ओपन हो चुका है। Then we click on plane, तो आप इनमें से कोई भी एक प्लेन सेलेक्ट कर सकते हैं। Then click on sketching. तो यहाँ पर मैं एक रैंडमली लाइन ड्रॉ कर ले रहा हूँ जो कि हमारे दो सर्किल के सेंटर को, जो दो सर्किल हम ड्रॉ करेंगे उनके सेंटर की डिस्टेंस को शो करेगा। तो यहाँ पर ये डायमेंशन हम टेन रख लेते हैं अभी। तो जो भी डायमेंशन है हम रैंडमली चूज़ कर रहे हैं, आप अपने अकॉर्डिंग उसको चूज़ कर सकते हैं जो भी आपको स्केचिंग में दिया होगा। तो यहाँ पर मैं एक सर्किल ड्रॉ करूँगा, then I click here. तो suppose this dimension is five and again I draw circle over here. Suppose uh, the diameter is three. Now again I click another circle over here and the dimension of this circle is going to be, for example, three, and another circle I draw over here, the dimension is one point five. Okay, then जो हमने जो लाइन ड्रॉ की थी जो कि दो सर्किल के सेंटर के बीच की डिस्टेंस है, इसको हम हटा देंगे क्योंकि अभी इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। हमें सिर्फ ये सर्किल एक पर्टिकुलर पोजीशन पर सेट करने थे, इसलिए हमने इनको दूर दूर रखा। इसके बाद हमें यहाँ से यहाँ पर मिलाना है और जो लाइन इसको ज्वाइन करेगी वो उन दोनों सर्किल पर टेंजेंट होगी। तो यहाँ पर आपको नॉर्मल लाइन पर क्लिक नहीं करना है, बल्कि एक जो छोटी सी एरो है आप जहाँ देख रहे होंगे, तो यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये थर्ड ऑप्शन ये टेंजेंट लाइन को शो करता है। आप देख भी सकते हैं बाय टेंजेंट लाइन, इस पर क्लिक करेंगे तो फर्स्ट सर्किल को क्लिक करना है, then जिसके जो दूसरी जो सर्किल होगा जिस पर आपको टेंजेंट लाइन ड्रॉ करनी है, then यहाँ क्लिक करना है और लाइन अपने आप ही आपको बनते हुए दिख जाएगी, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे। सिमिलरली यही स्टेप हम वापस से रिपीट करेंगे नीचे के लिए। तो ये यहाँ पर आपकी टेंजेंट लाइन ड्रॉ हो गई है। अब हमें ये पोर्शन यहाँ से हटाना है और यहाँ से ये पोर्शन हटाना है। इसके बाद आप यहाँ पर नीचे ऑप्शन देखोगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा एक क्विक ट्रिम का ऑप्शन, और इसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ये हट जाएगा। Then again फिर से सिलेक्ट करना है क्विक ट्रिम और यहाँ पर क्लिक करना है, ये भी हट जाएगा। अब हमें सिर्फ यहाँ पर जो ज्योमेट्री है एज पर the drawing वो हमें यहाँ पर बनानी है। तो ये देखिएगा जो ज्योमेट्री हमें यहाँ बनानी है वो ऑटोमेटिकली यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं। ये यहाँ पर ज्योमेट्री दिख रही होगी तो आप यहाँ से भी उस ज्योमेट्री को बना सकते हैं लाइक this. तो आप कुछ इस तरीके से उस ज्योमेट्री को बना सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। तो आप कुछ इस तरीके से उस ज्योमेट्री को बना सकते हैं और ये जो है आप इसको आगे पीछे कहीं भी शिफ्ट कर सकते हैं। ये हमारी कुछ इस तरीके की है, हम इसको बढ़ा भी सकते हैं।
लाइक दिस, जैसे कि आप यहाँ देख रहे होंगे। तो मैंने ओके क्लिक किया और इसको वापस से थोड़ा सा इधर सेट कर दिया है। यहाँ क्लिक करेंगे एंड देन यहाँ क्लिक करेंगे और उसके बाद आप यहाँ पर राइट क्लिक और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर आपका राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये कोइंसाइड कर सकते हैं, तो ये एक लेवल में आ जाएगा। तो यहाँ पर ये आपका स्केचिंग अभी तैयार हो गया है। इसके बाद आप इसको ऊपर नीचे नहीं ले जा पाएंगे क्योंकि हमने इसको कंस्ट्रेन कर दिया। अब आप इसको लेफ्ट और राइट ही ड्रैग कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ से एग्जिट करेंगे स्केच को क्योंकि स्केच हमारा बनकर तैयार हो गया है। और इसके बाद आप यहाँ पर पैड पर क्लिक करेंगे थर्ड डायमेंशन देने के लिए और ये यहाँ पर डायमेंशन आप देख पा रहे होंगे। जितना भी आप उसको हाइट देते रहेंगे उतना ही ये एक्सटेंड होता रहेगा। तो सपोज़ हम इसकी हाइट कुछ इतनी रख रहे हैं क्योंकि हमें सिर्फ शो करना है, आप जितनी भी लेंथ रखना चाहें, जितनी भी इसकी थिकनेस रखना चाहें वो यहाँ पर आप फीड करके रख सकते हैं। तो प्रीव्यू देखेंगे तो ये बनने के बाद कुछ इस तरीके का दिखेगा जो कि ओके है। और इसके बाद आप यहाँ से ओके क्लिक करेंगे तो ये कुछ इस तरीके का कंपोनेंट आपका बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये आपका फाइनल कंपोनेंट है जो कि बनने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा। तो ये था एक क्विक डेमो कि how to draw two D sketch और how to convert that sketch into a three D model. तो हमने एक छोटा सा कंपोनेंट लेकर हमने ये दिखाया कि किस तरीके से हम एक टू डी स्केच को बनाते हैं और उसको फिर थ्री डी में कन्वर्ट करते हैं। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। फ्यूचर में इसी तरीके की वीडियोस को देखने के लिए please subscribe the channel. Thank you for watching.
Thank you for watching. Please subscribe the channel for more related videos.